हेलो व्यूअर, इस वीडियो में हम mRNA के बारे में डिस्कस करेंगे। mRNA का फुल फॉर्म है Messenger RNA, एक ऐसा आरएनए जो डीएनए से सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके राइबोसोम को ट्रांसफ़र करता है। It is a RNA which carry genetic information from DNA to ribosome during protein synthesis. First जो डिस्कवर किया गया Messenger RNA का, वो थ्री साइंटिस्ट हैं, हक्सले, वोल्किन एंड आस्ट्राचन। बट इस Messenger RNA को मैसेंजर नाम किसने दिया? जैकब एंड मोनोड ने। इस mRNA को हम और किन किन नामों से जान सकते हैं, उसके अदर नेम क्या क्या हैं? तो एक है हेट्रोजीनस आरएनए या फिर हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए। अब इसको हेट्रोजीनस क्यों बोला गया? क्योंकि इस पे स्प्लिट अरेंजमेंट प्रेजेंट होते हैं। Split arrangement that means exon and intron. Intron जो नॉन फंक्शनल है, एक्सॉन जो फंक्शनल है। ओके, स्ट्रैंड के बेस से देखें तो single strand with no loop and no fold, कहीं पे भी आपको लूप्स एंड फोल्ड देखने को नहीं मिलेंगी। एक स्ट्रेट लाइन में सिंगल स्ट्रैंड होगा ये। मॉलिक्यूलर वेट के बेसिस से 5 लाख डाल्टन प्रेजेंट होंगे, बट टोटल आरएनए में ये कितना परसेंट परसेंट, अ, प्रेजेंट होता है? तो 3 टू 5% ऑफ टोटल आरएनए। स्ट्रक्चर के बेसिस से जाए तो long fibre like structures and single stranded. Long रहेगा, फाइब्रस स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होंगे एंड उसका जो स्ट्रेंथ है वो सिंगल स्ट्रेंथ होगा। एक ऐसा एंजाइम्स जो mRNA को फॉर्मेट करने के लिए यूज़ हो, that means responsible enzymes is a RNA polymerase 2 in eukaryotic cell. Direction इसका कैसा रहेगा? तो 5 टू 3 स्ट्रैंड में ये डायरेक्ट होंगे। यदि हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो यूकैरियोटिक सेल्स में इसका जो डायरेक्शन होगा वो रहेगा 5 टू 3 सिंगल स्ट्रैंडेड, बट यहाँ पे आपको कहीं पे भी लूप्स एंड फोल्ड नज़र नहीं आ रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं 5 प्राइम एंड से। 5 प्राइम एंड पे कैप प्रेजेंट होगा which is a format in methylate guanine. किससे फॉर्मेटेड होगा ये? मिथाइलेट ग्वानिन से फॉर्मेटेड होंगे and it is help the messenger RNA to bind with ribosome. और ये Messenger RNA राइबोसोम से बाइंड होने के लिए क्या करता है? हेल्प देता है। ठीक है, सेकेंड हम आते हैं नॉन कोडिंग स्ट्रैंड। इस पे 10 टू 100 न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं, विच इसमें यहाँ पे आपको एडेनिन और ग्वानिन के हायर अमाउंट देखने को मिलेंगे, which adenine and guanine is found in higher amount. Third number का आता है इनिशिएशन कोडॉन, जो स्टार्ट करेगा किसी भी कोडिंग स्ट्रैंड्स को या फिर किसी भी, अ, रिएक्टिंग, अ, मॉलिकुलर एक्टिविटीज़ को। इस मॉलिकुलर एक्टिविटीज़ में ए यू जी जो किसको कोड करेगा? मेथोनिन को कोड करेगा। फोर्थ नंबर का आता है रीजन कोडिंग स्ट्रैंड्स। इस पे <clears throat> 1500 न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट होते हैं and responsible for translation of protein, जो रिस्पॉन्सिबल होगा प्रोटीन साइन प्रोटीन के ट्रांसलेशन के लिए। फिफ्थ नंबर का आता है टर्मिनेशन कोडॉन, जो टर्मिनेट करेगा, ट्रांसलेशन को स्टॉप करेगा। वो स्टॉप करने वाले जो अमीनो एसिड है या फिर नाइट्रोजन बेस पेयर्स है वो रहेंगे आपके U A A, U A G, U G A. U A A को हम अकर कहते हैं, यू ए जी को हम अंबर बोलते हैं और यू जी ए को हम ओपल बोलते हैं। सिक्स नंबर का आता है नॉन कोडिंग रीजन, नाम से ही पता चल रहा है कि ये किसी को भी कोड नहीं करेगा। Fifteen to one fifteen to one hundred fifteen nucleotide इसमें प्रेजेंट होंगे। It's also does not have any code for protein synthesis, इसमें किसी भी तरीके के प्रोटीन सिंथेसिस के कोड प्रेजेंट नहीं होंगे। लास्ट जो पार्ट्स होता है वो थ्री प्राइम पे प्रेजेंट होता है, जिसको हम पॉलीए बोलते हैं। यहाँ पे एडेनिन के हायर अमाउंट देखने को मिलते हैं। Thank you friend, watch my videos and इस वीडियो को आप लोग शेयर लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much.